हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी दोस्तों। आपका आपके सपने चैनल PK ALL CATEGORY में आप सभी का स्वागत है। I hope आप अच्छे होंगे सभी के सभी। तो जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, हम स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की वेबसाइट पर आ चुके हैं, जिसे हम एसएससी के नाम से भी जानते हैं। तो दोस्तों, आज आपके लिए एक बहुत ही बड़ी गुड न्यूज़ है। वो गुड न्यूज़ ये है कि एसएससी के द्वारा एक नई वैकेंसी का जो नोटिस है वो जारी कर दिया गया है। और खुशी की बात ये है कि इस वैकेंसी के जो ऑनलाइन फॉर्म हैं वो भी स्टार्ट हो चुके हैं। तो क्या है वो नई वैकेंसी, आइए जानते हैं कंप्लीट डिटेल को। तो जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, 22 मार्च 2022 यानी 22 मार्च 2022 को आपके ये फॉर्म जो है वो स्टार्ट हो चुके हैं। Notice of multitasking non technical staff and Havaldar CBIC and CBN examination 2021। तो एसएससी के द्वारा एमटीएस और हवलदार के पदों पर ये जो वैकेंसी है वो जारी की गई है। तो दोस्तों, इंतज़ार किस बात का, आइए जानते हैं इसकी कंप्लीट डिटेल को। तो कंप्लीट डिटेल जानने से पहले नोटिस को करते हैं डाउनलोड। तो हमारा नोटिस हो चुका है डाउनलोड। तो दोस्तों आइए देखते हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, notice multitasking non technical staff and Havaldar. तो जैसा कि मैं आपको बता चुका हूं कि ये जो भर्ती आई है ये एमटीएस और हवलदार के पदों पर आई है। आप देख सकते हैं dates for submission of online applications 22 मार्च 2022 यानी 22 मार्च 2022 से आपके जो ऑनलाइन फॉर्म है वो स्टार्ट हो चुके हैं, जिसकी लास्ट डेट 30 अप्रैल 2022 तक रहेगी। और हाँ, यदि फॉर्म फिलअप करते समय यदि आपसे कुछ गलती हो जाती है तो आपको इस विभाग के द्वारा एक जो मौका है वो दिया जाएगा। तो ये जो मौका आपको दिया जाएगा ये दिया जाएगा 5 मई 2022, जिसकी लास्ट डेट रहेगी 9 मई 2022, यानी dates of, of window for application form correction. तो आप इन डेट के बीच में अपने फॉर्म में जो है करेक्शन कर सकते हैं यदि आपके फॉर्म में कुछ गलती हो जाती है तो दोस्तों। और यदि मैं इसके एग्ज़ाम की बात करूं, schedule of computer based examination paper 1, तो जुलाई 2020 में, यानी सॉरी दोस्तों जुलाई 2022 में आपका जो एग्ज़ाम है इसका यानी कंप्यूटर बेस्ड एग्ज़ाम है वो कंडक्ट करवाया जाएगा दोस्तों। वैकेंसी आप देख सकते हैं। और हाँ दोस्तों, मैं आपको बताना चाहूँगा कि इसमें जो वैकेंसी है वो 10,000 से लेकर 13,000 के बीच में वैकेंसी है दोस्तों। हाँ दोस्तों, इसमें 10,000 से लेकर 13,000 के बीच वैकेंसी है। फिलहाल इसमें जो डिटेल दी गई है वैकेंसी की वो एमटीएस की नहीं दी गई है। इसमें जो डिटेल दी गई है वो हवलदार की दी गई है, जिसमें 3603 वैकेंसी है। रिजर्वेशन आप देख सकते हैं।
तो दोस्तों आप वीडियो को पुश करके जो इसकी जो कंप्लीट डिटेल है वो देख लीजिएगा। यदि मैं एज लिमिट की बात करूं तो एज आपकी एक एक यानी एक जनवरी 2022 से जो है काउंट की जाएगी। और इसमें एज का जो क्राइटेरिया है अठारह से पच्चीस साल का अलग है, अठारह से सत्ताईस साल का अलग है। यानी कहने का मतलब ये है यदि आपकी एज अठारह से सत्ताईस के बीच में है तो आप इसके लिए एलिजिबल हो। और ये जो एज रिलैक्सेशन आप देख सकते हैं, एस सी एस टी पाँच साल, ओ बी सी तीन साल। तो दोस्तों यदि मैं एसेशनल एजुकेशनल क्वालिफिकेशंस की बात करूं तो आपके पास इसमें सिर्फ टेंथ होनी चाहिए। यदि आपने टेंथ पास की है यानी मैट्रिकुलेशन एग्जामिनेशन आपने पास किया है, यदि आपकी मैट्रिकुलेशन हो चुकी है या फिर मैट्रिकुलेशन आपकी यानी कंप्लीट नहीं हुई है तो दोस्तों 30 अप्रैल 2022 तक आपकी यदि ये क्वालिफिकेशन जो है कंप्लीट हो जाती है तो आप इसके लिए एलिजिबल हो। हाँ दोस्तों, इसमें आपकी सिर्फ टेंथ पास ही चलेगी। यदि आपने टेंथ पास की है तो आप इसके लिए एलिजिबल हो दोस्तों। और how to apply, यहाँ से इस ये जो लिंक है इस लिंक से आप अपना जो फॉर्म है वो अप्लाई कर सकते हैं दोस्तों। एप्लीकेशन फ़ीस की यदि मैं बात करूं तो एप्लीकेशन फ़ीस इसमें कुछ भी नहीं है, सिर्फ सौ रुपये फ़ीस है। और हाँ दोस्तों, इसमें एस सी, एस टी और फीमेल, फीमेल चाहे किसी भी कैटेगरी से हो उसकी कोई भी फीस नहीं है दोस्तों। सेंटर ऑफ एग्जामिनेशन आप देख सकते हैं, आप जिस रीजन में भी आप जिस रीजन में भी सेंटर चुनोगे दोस्तों आप देख सकते हैं, आप इसमें एक रीजन में सेंटर चुन सकते हैं और जिस रीजन में भी चुन सक चुनोगे, जैसे कि के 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 आर है, जैसे यदि आप के के आर में सेंटर चुनते हो तो आप इसमें से तीन कोई भी सेंटर चुन सकते हो दोस्तों। यदि आप रीजन के के आर चुनते हो तो इसमें आप कोई भी रीजन चुन सकते हो और कोई भी रीजन चुन के उसमें तीन सेंटर फिलअप जो है वो आप कर सकते हो। यदि मैं स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन की बात करूं तो दोस्तों इसमें आपके चार सब्जेक्ट रहेंगे। पहला सब्जेक्ट इंग्लिश का है, जनरल इंग्लिश, जो कि पच्चीस जो कि ट्वेंटी फाइव मार्क्स की होगी और ट्वेंटी फाइव ही आपके क्वेश्चन होंगे। जनरल इंटेलिजेंस रीजनिंग भी आपकी पच्चीस मार्क्स की होगी। न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड यानी मैथ की बात करूं तो ये भी आपका ट्वेंटी फाइव का रहेगा और जनरल अवेयरनेस भी आपकी ट्वेंटी फाइव की रहेगी। और यदि एग्ज़ाम टाइम की बात करूं तो नब्बे मिनट का आपको जो है टाइम दिया जाएगा। और पेपर टू का सिलेबस आप देख सकते हैं, टाइमिंग देख सकते हैं। तो आप वीडियो को पुश करके ये जो है सारा का सारा सिलेबस जो है वो देख लीजिएगा।
और यदि मैं हवलदार की, और हाँ दोस्तों, इसमें हवलदार की जो पोस्ट है उसके लिए आपका पीईटी, पीएसटी ये सभी होगा। आप ये यदि मैं पीईटी की बात करूँ, फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट, तो आपकी वर्किंग यानी रेस होगी 1600 मीटर, वो भी 15 मिनट में आपको कंप्लीट करनी है मेल कैंडिडेट के लिए। फीमेल के लिए आप देख सकते हैं 1 किलोमीटर इन 20 मिनट। साइकिलिंग होगी आपकी 8 किलोमीटर इन 30 मिनट, यानी आपको 30 मिनट में 8 किलोमीटर की जो है साइकिलिंग करनी होगी। फीमेल की आप देख सकते हैं। तो ये आपका हवलदार का जो फिजिकल का क्राइटेरिया रखा गया है। यदि पीएसटी की बात करूं तो हाइट आप देख सकते हैं, चेस्ट देख सकते हैं, ये आपका चेस्ट का क्राइटेरिया रहेगा। फीमेल की भी आप देख सकते हैं। दोस्तों आप वीडियो को पुश करके सारी की सारी जानकारी जो है देख लीजिएगा। तो दोस्तों ये थी कुछ जानकारी। मोड ऑफ सिलेक्शन की मैं बात करूं तो जनरल के लिए कम से कम 30% मार्क्स लाना अनिवार्य है पेपर 1 के लिए, ओबीसी ईडब्ल्यूएस के लिए 25%, ऑल अदर कैटेगरी के लिए 20%। और हाँ दोस्तों, जब आप अपना फॉर्म फिलअप करोगे तो उसमें आपसे कोड मांगेगा, तो ये कोड्स दिए हुए हैं। 11 कोड चंडीगढ़ हवलदार सीजीएसटी का है, 12 कोड चंडीगढ़ एमटीएस का है, 13 हरियाणा एमटीएस का है। आप जिसको भी प्रेफरेंस में सबसे पहले रखना चाहे आप रख सकते हैं। ये आपके कोड रहेंगे, आप देख सकते हैं। आप इनको लिख लीजिएगा या इनका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। तो कुछ इस तरह से आपको फॉर्म फिलअप करते समय आपको ये डालने हैं। और हाँ दोस्तों, जो आपकी फ़ोटो है वो कम से कम 3 मंथ के अंदर की होनी चाहिए, इससे ज़्यादा की नहीं होनी चाहिए। और ये आपका लैंग्वेज का कोड रहेगा, हिंदी के लिए कोड 1, इंग्लिश के लिए 2। ये आप देख सकते हैं, जो भी आपकी भाषा है, जो भी आपको अच्छी लगती है आप चुन सकते हो। तो दोस्तों आप डिटेल ऑफ वैकेंसीज हवलदार, हवलदार की वैकेंसी की डिटेल देख सकते हैं कि किस स्टेट में कितनी वैकेंसी है, यूआर की कितनी है, एससी की कितनी, एसटी की कितनी, ओबीसी की कितनी, ईडब्ल्यूएस की कितनी, टोटल नंबर ऑफ कितनी है। तो ये आप देख सकते हैं दोस्तों। तो कैसी लगी आपको जानकारी आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। तो धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।